नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ PR और मैं हूं आपके साथ रुचिका राज। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है BSSC आयोग की तरफ से। आपको बताएं कि आयोग की तरफ से बिहार इंटर स्तरीय परीक्षा 1218 की मेंस की डेट की घोषणा कर दी गई है। BSSC आयोग की तरफ से ये पत्र नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसमें कि जो मेंस के एग्ज़ाम हैं उसकी डेट की घोषणा कर दी गई है। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि पत्र में क्या कुछ लिखा हुआ है। दरअसल आयोग की आवश्यक सूचना ज्ञापन 1385 दिनांक 19 सितंबर 2021 द्वारा पारदर्शित सूची में अंकित अनुक्रमांक वाले 1218 अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वो विषांक 06060114 प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा हेतु दिनांक 4 अक्टूबर 2021 तक ऑनलाइन आवेदन समर्पित करना सुनिश्चित करेंगे। किसी भी परिस्थिति में निर्धारित तिथि 4 अक्टूबर 2021 के पश्चात मुख्य परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। आयोग के आवश्यक सूचना ज्ञापन 2385 दिनांक 19 सितंबर 2021 के आलोक में मुख्य परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने वाले परीक्षा अभ्यर्थियों के लिए मुख्य परीक्षा का आयोजन दिनांक 18 अक्टूबर 2021 को संभावित है। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अधिकतम सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट https:bssc.bihar.gov.in पर जाकर अवलोकन कर सकते हैं। तो इस तरीके से BSSC के द्वारा एक पत्र जारी कर दिया गया है जो आप अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इस पत्र में साफ तौर से लिखा हुआ है कि 19 अक्टूबर को परीक्षा ली जाएंगी और इसके जो आखिरी तारीख हैं आवेदन करने के वो 4 अक्टूबर 2021 तक हैं। तो आपको बताएं कि BSSC के द्वारा साफ तौर से ये जानकारी दे दी गई है कि किसी भी तरह आपको ऑनलाइन आवेदन करके रख देना, उसके बाद नहीं लिया जाएगा और 18 अक्टूबर को इसकी परीक्षा लेने की भी बात कह दी गई है। तो इस तरीके से BSSC के द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसके पहले भी 23 तारीख को एक महा आंदोलन BSSC के छात्रों के द्वारा किया गया था, जिनकी काउंसलिंग अब तक नहीं हुई है। 7-7 साल से छात्र बैठे हुए हैं और उनकी काउंसलिंग नहीं ली गई थी। इसको लेकर के लगातार छात्रों का प्रदर्शन हमें देखने को मिला था, जिसमें कई नेता भी शिरकत किए थे। चिराग पासवान वहां पर पहुंचे थे, जिसके बाद कहा यह भी जा रहा था कि नेताओं की तरफ से भी आयोग पर दबाव बन रहे थे कि आप जल्द से जल्द जो भी परीक्षा है उसे लें और जो भी काउंसलिंग है उसे कराया जाए। लेकिन अब 1218 की जो प्रक्रिया थी, पीटी हो चुके थे, मेंस की जो परीक्षा होने वाली थी उसके नोटिफिकेशन आयोग की तरफ से जारी कर दिए गए हैं। और आयोग का भी कहना था कि 1218 की परीक्षा लेने के बाद ही जो भी काउंसलिंग है वो सारी प्रक्रिया को पूरी की जाएंगी और अब उसकी डेट की घोषणा भी कर दी गई है। यानी कि BSSC के छात्रों के लिए एक बड़ी बात है कि उनके मेंस के एग्ज़ाम की घोषणा कर दी गई है। 18 अक्टूबर 2021 को मेंस परीक्षा लेने की बात कह दी गई है। और भी अगर आपको ज़्यादा इसके बारे में जानकारी चाहिए तो उसके लिए एक लिंक भी जो हमने आपको बताया है bssc.bihar.gov.in पर जाकर के आप और भी जानकारी ले सकते हैं इसे लेकर के। लेकिन अब धीरे धीरे लग रहा है कि आयोग के भी नींद खुल गई है और जिस तरीके से हमने आपको खबरें भी दिखाई हैं कि BSSC के छात्रों के द्वारा लगातार प्रदर्शन किए जा रहे हैं और BSSC की छात्र जो भी मांग उठाते हैं हम अपने चैनल पर ज़रूर उसे दिखाते हैं। और इसे लेकर के आज आपको बताएं कि आयोग की तरफ से ये बड़ी नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है मेंस को लेकर के और आगे के परीक्षाओं को लेकर के। और जैसे जैसे और भी खबरें BSSC को लेकर के आएंगी हम आपको ज़रूर से ज़रूर इसकी जानकारी देंगे। और भी ऐसे ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए news PR। धन्यवाद।